ज्योतिष में Amatyakaraka के रूप में बुध का क्या परिणाम होता है? ज्योतिष के प्रति उत्साही लोगों स्वागत है। आज हम वैदिक ज्योतिष में Amatyakaraka के रूप में बुध की दिलचस्प भूमिका के बारे में जानेंगे। Amatyakaraka वह ग्रह है जो हमारे career, महत्वाकांक्षाओं और पेशेवर सफलता को दर्शाता है। जब बुध ये भूमिका निभाता है तो ये हमारे पेशेवर जीवन में एक अनूठा स्वाद लाता है। बुध बुद्धि, संचार और विश्लेषणात्मक सोच का ग्रह है। Amatyakaraka के रूप में एक ऐसे career का सुझाव देता है जहां ये गुण सर्वोपरि हैं। जिन व्यक्तियों का Amatyakaraka बुध होता है, वे अक्सर लेखन, शिक्षण, पत्रकारिता, IT और व्यवसाय जैसे क्षेत्रों में उत्कृष्टता प्राप्त करते हैं। ये व्यक्ति तेज, अनुकूलनीय और multitasking में माहिर होते हैं। परिस्थितियों का विश्लेषण करने और नए समाधान निकालने की उनकी क्षमता उन्हें किसी भी पेशेवर सेटिंग में मूल्यवान संपत्ति बनाती है। वे स्वाभाविक रूप से संचारक होते हैं और जटिल विचारों को आसानी से प्रभावी ढंग से व्यक्त कर सकते हैं। हालांकि बुध की चुनौतियों पर नजर रखना जरूरी है। ये जातक बेचैनी और बहुत ज्यादा सोचने से जूझ सकते हैं। अपनी मानसिक ऊर्जा को संतुलित करना सीखना और जमीनी गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करना उनकी उत्पादकता को बढ़ा सकता है। Amatyakaraka के रूप में बुध व्यक्तियों को तेज दिमाग, उत्कृष्ट संचार कौशल और बौद्धिक रूप से उत्तेजक वातावरण में पनपने की क्षमता का आशीर्वाद देता है। कृपया अधिक ज्योतिष जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।